The Strangest Secret by Earl Nightingale in Hindi, सबसे आश्चर्यजनक रहस्य Earl Nightingale अस्वीकरण अमेरिका के मशूर लेखक और प्रेरक वक्ता, Earl Nightingale, Earl Nightingale के 1956 में दिये गए मूल अंग्रेजी भाषन The Strangest Secret के हिंदी अनुवाद सबसे आश्चर्यजनक रहस्य की शब्दशय प्रतिलिपी है इसमें कहे गए न तो विचार लेखक के हैं और नहीं लेखक उनके लिए उत्तरदाई है यह विडियो केवल शिक्षा के उद्देश से बनाया गया है, कोई व्यावसायक लक्षय या कोई कॉपिराइट उद्देश नहीं है अडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है, कृपिया मेरे चैनल अडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपिया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं अर्ल नाइटिंगेल का जन्म बारह मार्च 1921 को लॉंग बीच अमेरिका में हुआ था वे एक मशूर अमेरिकी रेडियो स्पीकर और लेखक थे, जो ज्यादा तर मानविय चरित्र विकास, प्रेणा और सार्थक अस्तित्व के विश्यों से संबंधित लेखन और भाशन करते थे 1956 तक अर्ल नाइटिंगेल एक सफल रेडियो उदगोशक थे उन्हें The Boss of Sky King के रूप में जाना जाता था वे खुद के दैनिक रेडियो और टेलिविजन शो भी चलाते थे आगे चल कर उन्होंने एक छोटी सी जीवन बीमा कमपनी खी दी और अपने बिक्री कर्मचारियों को अपने प्रेरक और उत्साहजनक संदेशों से इतना प्रेरित किया कि यह बीमा कमपनी एक सफल कमपनी साबित हुई बाद में अर्ल ने एक-एक भाशन लिखकर उसे रिकॉर्ड किया ताकि उनके बाहर रहने पर भी उनके कर्मचारी उत्साहित और प्रेरित बने रहें यह भाशन था दस्ट्रेंजिस्ट सीक्रट अर्ल का यह संदेश काफी मशहूर हुआ और दुनिया भर में लाखों लोगों के जीवन को प्रभावित और परिवर्तित किया आज साठ से अधिक वर्षों के बाद में और प्रभावशाली संदेशों में से एक बना हुआ है यह हर उस व्यक्ती के जीवन को बदलने की क्षमता रखता है जो इसे सुनता और पढ़ता है मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चर्यजनक रहस्य क्या है इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकित्सक और नोबेल पुरसकार विजेता अलबर्ट श्विटजर से लंदन में एक इंटर्व्यू के दौरान किसी रिपोर्टर ने पूछा डॉक्टर आज आदमी के साथ सबसे गलत बात क्या है महान डॉक्टर एक पल मौन रहे और फिर उन्होंने कहा कि सिर्फ ये कि आदमी सोचता नहीं है और आज मैं भी इसी के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ आज हम एक सुनहरे युग में रह रहे हैं यह वह दौर है जिसके लिए आदमी हजारों बरसों से सपने देख रहा था और मेहंत कर रहा था लेकिन जब आज यह दौर हमें उपलब्ध हो गया है तो हमने इसे प्रदत्त मान लिया है यूँ ही उपहार में मिला हुआ लेकिन इसके पीछे छिपे संधर्ष और मेहंत को हम भूल गए है लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरसल होता क्या है चलिए हम ऐसे एक सौ लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की उम्र में अपने कैरियर की शुरुआत की क्या आपको अनुमान है कि 65 की वर्ष उम्र तक पहुँचते पहुचते इनके साथ क्या होगा 25 की उम्र में शुरुआ करते हुए इन सब का विश्वास है कि ये काम्याब होंगे यदि आप इन में से किसी से भी पूछे कि क्या आप कम्याब होना चाहते हैं तो वह कहेगा निश्चित तौर पर और आपने गौर भी किया होगा कि उसकी आखों में जीवन के प्रती एक उचसुकता, एक जिग्यासा है आँखों में खास तरहे की चमक और हावभाव में एक स्पष्ट ग्रिड़ता है और जीवन उसके सामने एक खूबसूरत, एक रोचक अभियान की तरह होगा लेकिन 65 वर्ष की उम्र आते आते जानते हैं क्या होगा? 65 वर्ष की उम्र तक उनमें से एक अमीर बन गया होगा चार आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हो चुके होंगे, इस उम्र में भी काम कर रहे होंगे और बाकी 90 तूट चुके होंगे अब जरा एक पल सोचिए एक सौ लोगों में से सिर्फ पांच किसी स्तर तक पहुँच सके, इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे? उस चमक उस चिंडारी का क्या हुआ? जो 25 वर्ष की उम्र में उनके भीतर थी, वे सपने, वे उम्मीदे, वे योजनाएं क्या हुई? आदमी जो करना चाहता है और जो कर पाता है, उसके बीच इतना बड़ा अंतर क्यों है? जब हम यह कहते हैं कि सिर्फ 5 परसेंट ने सफलता हासिल की, तो हमें सफलता को सपष्ट भी करना होगा. और यह है सफलता की परिभाशा. सफलता का अर्थ है किसी महान लक्षे को सपष्ट निर्धारित कर उस दिशा में आगे बढ़ना अगर एक आदमी पहले से निर्धारित लक्षे की दिशा में काम कर रहा है और जानता है कि वह कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है. तो वही आदमी सफल है. यदि वह ऐसा नहीं कर रहा है, तो वो असफल है यानि सफलता निर्धारित लक्षे को समझते हुए उस दिशा में आगे बढ़ना है महान मनोवैज्यानिक रो लो में ने एक अध्भुत किताब लिखी है मनुष्य की स्वयंकी खोज इस पुस्तक में उन्होंने कहा है हमारे समाज में साहस और होसले की विपरीत चीज कायरता नहीं है बलकि यह है अनुरूपता आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वह है अनुरूपता यानी बिना सोचे समझे भील के अनुरूप चलने की मनहस्थिती अधिकांश लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसे दूसरे कर रहे हैं यह जाने समझे बगैर की क्यों? लगभग साथ वर्ष की उम्र से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं पच्चीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं साथ ही परिवार की देख भाल भी लेकिन 65 वर्ष की उम्र का होने पर भी हम यह नहीं सीख पाते की आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर और निश्चिन्थ कैसे हुआ जाएं क्यों इसलिए कि हम बस औरों की लीग पर चलते हैं और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलक प्रतिशत का अनुकरण कर रहे हैं यानि उन 95 परसेंट का जो काम्याब नहीं हुए अब सवाल यह है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तर वे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थितियों ने उनका जीवन एक साचे में गड़ दिया है ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों से निर्देशित होने वाले लोग हैं एक बार बहुत सारे कामकाजी लोगों पर एक सर्वे किया गया और उनसे यह सवाल पूछे गए कि आप काम क्यों करते हैं सुभ सवेरे क्यों उठते हैं 20 में से 19 लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था यदि आप उनसे पूछें तो वे कहेंगे सभी लोग सवेरे उठकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था कि वे इसे करते थे क्योंकि बाकी लोग भी ऐसा ही कर रहे हैं अब हम सफलता की अपनी परिभाशा पर वापस चलें सफल कौन होता है? सिर्फ वही आदमी जो अपना लक्षिस पष्ट कर फिर उसकी तरफ आगे बढ़ता है ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दिशा में काम शुरू करता है मैं आपको बताता हूँ कि सफल लोग कौन है वह स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वो यही करना चाहती थी वह औरत अपने जीवन में सफल है जो एक पतनी और एक मा है क्योंकि वह पतनी और मा ही बनना चाहती थी और वह अपनी जिम्मेदारी अच्छी तरह निभाभी रही है वह कोने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्षय निर्धारित किया था वो सेल्समैन काम्याब है जो एक टॉप सेल्समैन बनना चाहता है और इसी उद्देश से अपना व्यवसाय जमाता है हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना सोचा और निर्धारित काम काफी सोच विचार कर कर रहा है क्योंकि यह वही काम है जिसे उसने सोच विचार कर करने का फैसला किया था लेकिन 20 में से सिर्फ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है और किसी से कोई प्रतिसपर्धा करने की जगह हमें स्वया अपना कुछ मौलिक स्रिजित और स्थापित करना है लगभग 20 सालों तक मैं उस कुझी की खोज करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निर्धारित किया जा सके क्या ऐसी कोई कुझी है मैं जानना चाहता हूँ जिससे भविश्य के बारे में सब कुछ तै कर दिया जाएं और हम पहले से ही उसकी भविश्यवानी कर सके क्या ऐसी कोई कुण्जी है जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके काश आदमी इस कुण्जी के बारे में जान सके और ऐसे इस्तिमाल करना जान सके मैं आपको बताओ ऐसी कुण्जी उपलब्ध है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी मेहंत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन कुछ खास हासिल नहीं हो पाता जबकि कुछ लोगों को बिना मेहंत किये ही बहुत कुछ उपलब्ध हो जाता है यानि उनके हाथों में कोई जादू है जी हाँ आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा वह जिस चीज को भी छू देता है सोना हो जाता है क्या आपने कभी गौर किया है एक आदमी जो अपने जीवन में काम्याब हुआ वह हमेशा सफलता की दिशा में ही प्रयत्नशीर रहा, जबकि अस्फल व्यक्ति हमेशा अस्फलता की दिशा में ही काम करता रहा। ऐसा सिर्फ लक्षयों की वजह से ही हुआ। हम मेंसे कुछ लोगों के सामने लक्षय होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं। जबकि कुछ लोगों के सामने कोई लक्ष ही नहीं होता लक्ष साथ रखने वाले व्यक्ति सफल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिये जो बंदरगाह से बस चलने ही वाला है अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योजना के साथ जहाज के कैप्टन और चालक दल के सदस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि उसे कहा जाना है और कितना समय लगेगा इस जहाज के सामने एक स्पष्ट लक्ष है स्पष्ट लक्ष और स्पष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार अभियान में से 9,999 बार अपने उसी लक्षे पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था यानि शत्प्रतिशत लक्षे पर अब इसी तरह के एक दूसरे जहाज के बारे में सोचिये फर्क सिर्फ इतना है कि इस पर कोई कैप्टन नहीं है और ना ही कोई चालक सदस्य इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है, कोई उद्देश नहीं है, बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है मैं सोचता हूँ कि आप भी मुझसे सहमत होंगे कि बंदरगाह से निकलने के बाद जहाज या तो डूब जाएगा या तूफान में घिर जाएगा या फिर किसी वीरान टापू पर बंध हो जाएगा ये किसी स्थान पर पहुँच ही नहीं सकता क्योंकि इसके सामने ना तो कोई लक्षय है और ना ही उसके साथ कोई मार्गदर्शन बिल्कुल यही बात मनुष्य पर भी लागू होती है एक सेल्समैन का ही उदाहरन लीजिए आज दुनिया में कुशल सेल्समैन के व्यवसाई से बढ़कर काम्याबी की उम्मीद किसी और पेशे में नहीं है अगर हमारे सामने लक्षय स्पष्ट हों और हम अपने काम में होशियार हों तो सेलिंग प्रोफेशन यानि विक्री का व्यवसाई दुनिया का सबसे ज्यादा आमधनी वाला पेशा है आज हर कम्पनी को होशियार से होशियार सिल्समैन की ज़रूरत है और वे उसे बढ़ाचडा कर पारिश्रमिक देने को तयार है उनके लिए तरक्की की असीन संभावनाए है लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते हैं? किसी ने एक बार कहा भी था कि आज मानव जाती का पूरा ध्यान मजबूत लोगों को फाइदा उठाने से रोकने में नहीं बल्कि कमजोर लोगों को नुकसान उठाने से रोकने में हैं आज अर्थव्यवस्था की तुलना एक कौनवाय काफिले से की जा सकती है जिस तरह काफिला उसी गती से आगे बढ़ता है जिससे उसकी सबसे धीमी गती वाली टुकडी भी साथ-साथ चल सके ठीक उसी प्रकार आज पूरी अर्थव्यवस्था अपनी सबसे कमजोर कडी की हिफाजत में धीमी पड़ गई है इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है आज आजीविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्धी या प्रतिभा की जरूरत भी नहीं पड़ती आमतोर पर आदमी रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता और यह तथाक्थित सुरक्षा हमें उपलब्ध भी है लेकिन यह फैसला हमें करना है कि सीमा रेखा से कितनी उचाई का लक्ष्य हम अपने लिए निर्धारित करना चाहते हैं चलिए अब हम दुनिया के सबसे आश्चर यजनक रहस्य पर यानि जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उस पर वापस चले जीवन में सपष्ट लक्षे रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं और लक्षविहीन लोग क्यों असफल हो जाते हैं चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसी बाते बताता हूँ जिन्हें आप अगर सच में समझ लेते हैं तो आपके जीवन में बहुत ज़िदी बदलाव आएगा जो कुछ मैं आपसे कहने जा रहा हूँ अगर आप उसे पूरी तरह समझ लें तो आपका जीवन ऐसा नहीं रहेगा जो आज है आपको अचानक वह सौभाग्य मिल जाएगा जो अर्से से आपको लुभाता रहा है आप जो कुछ भी चाहते हैं वह सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिन्ताओं, समस्याओं और परिस्थितियों से मुक्थ हो जाएंगे जो अर्से से आपको घेरे हुए थी शंकाएं और भय अतीत की चीजें हो जाएंगी सफलता और असफलता की कुझी क्या है मैं आपको बतलाता हूँ हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं मुझे एक बार फिर दोहराने दीजिए हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं पूरे इतिहास में जो भी महान, बुद्धिमान लोग हुए हैं चाहे वे शिक्षक हो, दार्शनिक हो या पैगंबर हो, उनके विचारों में कई मुद्दों को लेकर मतभेद रहा है। लेकिन एक मात्र इसी मुद्दे पर वे पूरी तरह सहमत रहे हैं। महान रोम समराट मारकस एरियलिस ने कहा था, मनुष्य का जीवन वैसा ही बनता है, जैसा उसके विचार उसे बनाते हैं। डिजराईली ने इस बात को इस प्रकार कहा है कि यदि मनुष्य चाहे और प्रतीक्षा करे तो हर चीज उसे हासिल हो सकती है। बहुत लंबे और गहन चिंतन मनन के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ एक निश्चित लक्षे वाला मनुष्य हर हाल में इसे पूरा करता है। और अगर द्रिड इच्छा शक्ती हो तो इसकी राह में कोई अडचन नहीं टिक सकती। राल्फ वाल्डो एमर्सन का कहना है कि एक आदमी वैसा ही बनता है जैसा वह पूरे दिन भर सोचता है। विलियम जैंस ने कहा था, मेरी पीधी की सबसे बड़ी खोज यही है कि मनुष्य अपनी सोच और अपने विचारों में परिवर्तन लाकर अपने जीवन को भी बदल सकता है। और उन्होंने यह भी कहा कि जूरत सिर्फ इस बात की है कि हम अपने जीवन में वांचित चीजों को वास्तव में घटित हुआ मान लें। धीरे धीरे इस सोच का जीवन से ऐसा संपर्क स्थापित होता चला जाएगा कि वांचित चीजे वास्तव में यथार्थ बंदरसल हमारी सोच, हमारी आद्तों और भावनाओं से इस कद्रगुत जाती हैं कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है। विलियम जेंस ने यह भी कहा था कि यदि आप किसी परिणाम विशेश के बारे में काफी ज्यादा सोचें तो आप निश्चित तौर पर उसे हासिल भी कर लेंगे। इसी प्रकार यदि आप भला बनना चाहते हैं तो निश्चित तौर पर भले बन जाएंगे। आपको सिर्फ ये करना है कि वस्तु विशेश या लक्ष के लिए वास्तविक इच्छाशक्ती विक्सित करें और उस दौरान एक मात्र वही लक्ष आपके सामने हो। ऐसा ना हो कि एक ही समय सैकडों अलग अलग चीजों पर आपका ध्यान भटके। आपको बाइबिल का वह कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है। डॉक्टर नॉर्मन विंसेंट पीले ने कहा है कि पूरी स्रिष्टी के महानतम नियमों में से ये एक है कि अगर आपकी सोच नकारात्मक हो तो नकारात्मक परिणाम ही आपके सामने आएंगे और यदि आप सकारात्मक सोचें तो जो भी आप करेंगे उसका नतीजा भी सका यह एक साधारन सी वास्तविक्ता है, जो समरिध्धी और सफलता इस आश्चर्यजनक नियम का आधार है. केवल चार शब्दों में कहा जाएं, तो विश्वास करो. सफलता पाओ. ओडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है, क्रिप्या मेरे चैनल ओडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और क्रिप्या कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं. विलियम शेक्सपियर ने इसे इस तरह कहा है कि हमारी शंकाएं इतनी विश्वास घातिनी हैं कि वे हमें कोशिश करने से भी भयभीत कर देती हैं और हम उन सभी मोर्चों पर हार जाते हैं जहां हम जीत सकते थे. जॉर्ज बरनार्ड शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोश देते हैं. लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता इस दुनिया में काम्याबी हासिल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मन्चाही परिस्थितियां खुद बनाईं. ये वास्तविक्ता कितनी सुखद है और जिस किसी ने भी इस पर विश्वास किया है उसने सफलता हासिल की है. हम वही बनते हैं जिसके बारे में हम सोचते हैं. इसलिए अगर हम किसी ठोस और सार्थक लक्षे के बारे में सोचें तो हम जूर इसे हासिल भी कर लेंगे. दूसरी और वो आदमी जिसके सामने कोई लक्ष नहीं है, जिसे नहीं मालूम कि उसे कहा जाना है. और जो इसी वजह से संशय, भय, चिंता और परेशानियों में घिरा है, वह वैसा ही हो जाएगा जैसा कि वह सोच रहा है और अगर ऐसा है कि वह किसी भी चीज के बारे में नहीं सोच रहा है, तो वह आदमी कुछ भी नहीं बन पाएगा. आईए अब यह समझें कि यह सारा कुछ कैसे काम करता है क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोचते हैं मैं आपको बताता हूँ कि यह सारा कुछ क्यों और कैसे होता है कलपना कीजिए कि एक किसान के पास थोड़ी जमीन है जमीन बड़ी अच्छी और उपजाओ है, जमीन में क्या बोया जाए? यह फैसला पूरी तरह किसान का है वह जो चाहे बोये, जमीन को इस से कोई मतलब नहीं है यह ध्यान दीजिये कि मनुष्य का मन भी जमीन के ही समान है बल्कि हम मानव मन की तुलना में ही जमीन का उदाहरण दे रहे हैं जमीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा, वह उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा यही वास्तविक्ता लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ यदि आप सकारात्मक विचार बोयेंगे तो काम्याबी की फसल काटेंगे और यदि नकारात्मक विचार बोयेंगे तो नाकामी ही हाथ लगेगी कलपना कीजिए कि उस किसान के हाथ में दो तरह के बीज हैं एक तो किसी अनाज का और दूसरा किसी जहरीले पौधे का किसान जमीन में दो स्थानों पर दोनों बीजों को बो देता है वह उन स्थानों पर पानी देता है और उनकी देख भाल करता है अब जमीन जो कुछ बोया गया है, उसे वापस लोटाती है, दोनों पौधे उगते हैं, एक अन्न का और दूसरा जहरीला वर्टिकल बार बाइबिल में कहा भी गया है, आप जैसा बोयेंगे वैसा ही काटेंगे, याद रखिये कि जमीन को इस बात से मतलब नहीं है, कि वह अन्न लोटा रही है, याजहर अब मानव मस्तिश्क जमीन से कहीं ज्यादा भरोसे मंद है, कहीं ज्यादा उर्वर और कहीं ज्यादा चमतकारी, लेकिन यह जमीन के सिध्धान्त पर ही काम करता है यह भी इस बात की चिन्ता नहीं करता कि हम इसमें क्या बो रहे हैं बस जो कुछ बोया जाएगा उसे ही इसे वापस लोटाना है चाहे वह सफलता हो, असफलता हो, एक निश्चित स्पष्ट लक्ष्य हो या असमन्जस की स्थिती गलत फहमी हो, भय हो या चिन्ता हो, कुछ भी हो, बस जो भी हम इसमें डालेंगे वही ये हमें वापस लोटाएगा आपको मालूम है कि मानव मस्तिश्क आज इस धर्ती पर एक मात्र अंतिम महादेश है, जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है इसमें हमारी कल्पना से भी परे सुक्सम्रिधी भरी पड़ी है यदि हम सकाराक्मक विचार डालें, तो यह भारी सफलता और सुक्सम्रिधी हमें वापस लोटाएगा आप कह सकते हैं कि यदि यह सही है, तो लोग अपने मस्तिष्क का अधिक इस्तिमाल क्यों नहीं करते लोगों के पास इसका भी जवाब है हमारा मस्तिष्क एक उन्नत यंत्र के रूप में हमें जन्म से ही मिला हुआ है, निहशुल्क मुफ्त और जो चीजें हमें मुफ्त मिलती हैं, उनको हम बहुत कमहत्व देते हैं महत्व देते हैं उन चीजों को जो पैसे से आती हैं, जबकि हकीकत में इसकी विपरीट बात ही सही होती है आज जो भी चीजें हमारे जीवन में वास्तव में महत्वपूर्ण है वे हमें नहशुल्क उपलब्ध हैं हमारा मस्तिश्क, हमारी आत्मा, हमारा शरीर, हमारी आशाएं, हमारे सपने, हमारी आकांक्शाएं, हमारी बुद्धी, परिवार, बच्चों और दोस्तों का प्रेम यहां तक की प्रकृती का उफार, हवा, धूप और पानी भी यह सभी अन्मोल चीजें हमें निहशुल्क मिली हुई हैं और जिन चीजों के लिए हम पैसे खचते हैं, वे इनके मुकाबले काफी हलकी हैं स्तरहीन और उन्हें किसी भी चीज से बदला जा सकता है, लेकिन प्रकृती की ओर से निहशुल्क मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती और दूसरी बात यह की मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपियोग नहीं हुआ है मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौपा जाएं कर सकता है लेकिन आमतोर पर हम बड़े और महत्वपूर्ण कामों के बदले छोटे-मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तमाल करते हैं कई विश्वविद्यालियों ने यह साबित कर दिया है कि हम में से अधिकाश लोग अपनी क्षमता का 10% ही इस्तमाल करते हैं हमारी शेश्क शमता यूँ ही अंचुई रह जाती है अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है अपना लक्ष अपने मस्तिश्क रूपी जमीन में बो दीजिए यहां आपके पूरे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण फैसला है आप एक बेहद काम्याब सेल्समैन बनना चाहते हैं कमपनी के कुशल और सक्रिय कर्मचारी के रूप में जगहज गय जाना चाहते हैं आपको सिर्फ यह करना है कि इस लक्ष रूपी 20 का रोपन अपने दिलो दिमाग में कर लें जतन से एकागरचित होकर इसकी देख भाल करें लक्ष की दिशा में आगे बढ़े, कार्यशील रहें और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा कोई सवाल ही नहीं है कि ऐसा ना हो आप समझ लीजिए कि यह प्रकृती के अन्य नियमों की तरह एक नियम है जैसा सर आईजेक नियम का गुरुत्वाकर्शन का नियम है कि यदि आप किसी इमारत की छट से छलान लगा दें तो आप नीचे ही आएंगे उपर नहीं जा सकते प्रकृती के सभी नियम हमेशा सही होते हैं हमेशा काम करते हैं आप भी बिलकुल सकारात्मक दिशा में अपने लक्षे के बारे में सोचिए हमेशा जागी आँखों से सपना देखिए कि आपने अपना लक्षे हासिल कर दिया है उन कामों के बारे में सोचिए और खुद को उन्हें करता हुआ भी देखिए जो लक्षे तक पहुँचने के बाद आपको करने हैं आज हमारे समय के दौर को यदी औश्धियों का युग या अलसर और नर्वस ब्रेकडाउन का युग कहा जाएं तो गलत नहीं होगा आज जब चिकित्सा विज्ञान ने स्वास्थ्य और लंबी उम्र पाने की दिशा में इतनी काम्याबी हासिल कर ली है लेकिन इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूजने में तनावग्रस्थ हो रहे हैं और खुद को असामिक मौत की तरफ धकेल रहे हैं ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकृतिक नियमों को अपनाना नहीं सीखा जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी हैं हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही यह चमतकार छुपा है दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योग फल होता है हम में से हर एक को भविश्य में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है क्योंकि आज कल या अगले महीने या अगले वर्ष हमारी सोच की जो दिशा रहेगी उसी से हमारा भविश्य या हमारा जीवन निर्धारित होगा आपका मन मस्तिश्ख ही आपके संपूर्ण व्यक्तित्व और जीवन को निर्धेशित करता है मुझे याद है एक बार मैं कहीं जा रहा था रास्ते में सड़क किनारे मैंने एक भारी भरकम मशीन को भीशन आवास के साथ काम करते देखा मशीन एक बार में क्रीब 20 तन मिक्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी पहिया हाथों में थामे मशीन को निर्धेशित कर रहा था एक दम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तिश्क से की जा सकती है और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्तिश्क रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हाथों में है क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे और इस शक्तिशाली मशीन को इसी के भरोसे छोड़ कर किसी खड में गिर जाने देंगे या आप दोनों हाथ मजबूती से इसके भील पर जमाए रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे यह दोनों विकल्प आपके उपर हैं क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंतरन आपके हाथों में हैं अब देखाना आपने कि हमें सफलता प्रदान करने वाला नियम भी एक दो धारी तलवार की तरह है हमें अपनी सोच अपने विचारों पर नियंतरन रखना चाहिए विचारों का यह नियम जहां एक और आदमी को सफलता, सुख और सम्रिधी की और ले जाता है उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्ध कराता है, जिनका उसने अपने और अपने परिवार के लिए कभी सपना देखा था वहीं दूसरी और यही नियम उसे गटर में भी धकेल सकता है सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मनुष्य किस तरह इस नियम का इस्तिमाल करता है यही है दुनिया का सबसे आश्चर्यजनक रहस्य अब सवाल यह है कि मैं इसे आश्चर्यजनक क्यों कहूँ और रहस्य भी क्यों कहूँ वास्तव में ये कोई रहस्य तो बिलकुल नहीं है पहले फल किसी बुद्धिमान व्यक्ती ने इस प्राकृतिक नियम की सच्चाई प्रमानित की थी और बाद में पूरी बाइबल में बार-बार इसका जिक्र हुआ है लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है यही कारण है कि यह लोगों के लिए आश्चर्यजनक है और इसी वजह से यह रहस्य भी बना रहा है मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियों में जाएं और एक-एक कर हर व्यक्ती से पूछें कि सफलता का रहस्य क्या है तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदमी नहीं मिलेगा जो आपको यह बता सके आज जो कुछ हमने जाना है वह हमारे लिए वास्तव में अत्यंत मूल्यवान है यदि हमें इसे समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सके यह न सिर्फ हमारे लिए बलकी हम से जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ती के लिए महत्वपूर्ण है जीवन को नीरस और उबाव नहीं बलकी एक उत्तेज नापूर्ण अभियान होना चाहिए आदमी को अपनी जिद्गी पूरी जिन्दादिली से भरपूर जीनी चाहिए उसे सुभस्वेरे नेंध तूटने पर खुश होना चाहिए उसे अपना मनपसंद व्यवसाय करना चाहिए क्योंकि वह इसे बहतर ढंग से करता है एक बार मैंने एक दैनिक के संपादक का व्याख्यान सुना था उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भुला नहीं पाया उन्होंने कुछ इस तरह कहा था कि अपने व्यवसाय में मैंने कई बाते जानी एक तो ये की लोग मूल रूप से भले होते हैं और ये भी कि हम सभी कहीं से आये हैं और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्ती पर बीच का समय हमें एक रोमाचक अभियान की तरह बिताना है स्रिष्टी के रचिताने कहीं पहुचने के लिए कोई सीधी नहीं बनाई है लेकिन उस महान शिक्षक ने उस रचिताने समय समय पर इस रहस्य का उदगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वह तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अवतरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ यह परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो यह आपके जीवन को बहतर से बहतर रूप में पूरी तरह बदल देगी सत्रहवी शताबदी में वापस लोटे जब महान वैग्यानिक सर आईजेक न्यूटन ने हमें भौतिकी के कुछ नियम बतलाए थे जो मनुष्य पर भी उतनी ही सच्चाई से लागू होते हैं जितने की स्रिष्टी की अन्यवस्तूँ पर इन नियमों में से एक है कि प्रत्येक क्रिया की बिलकुल समान और विप्रीत प्रतिक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते 30 दिनों के आप के प्रयोग का नतीजा बिलकुल उसी अनुपात में होगा जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होगा एक डॉक्टर बनने के लिए आपको कई वर्षों तक कठिन परिश्रम और अध्ययन करने का मूले चुकाना होगा उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या विक्री के व्यवसाय में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुचाने की या स्वीकृत कराने की भी हमारी ख्शमता कितनी है लेकिन औरों को बहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता, इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूल्य चुकाते हैं और हमें यह मूल्य चुकाने को तयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि यह मूल्य है क्या? इसमें कई बाते हैं पहली तो यह कि हमें बौधिक रूप से और भावनात्मक रूप से यह समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंत्रित करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंत्रित करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ लेना होगा कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मन से सभी अर्चनों और बेडियों को काट फैंकना होगा और यह सोचकर काम को अधिक्तम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैविय रूप से निर्धारत है यानि यह समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई हैं और हमारे सामने कलपना से भी बढ़कर अफसर मौजूद हैं अर्थात हमें तमाम संकीर नताओं से और पूर्वाग्रहों से उपर उठना होगा तीसरी बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रेरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तिमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्चित और स्पष्ट लक्ष निर्धारित करने के लिए भी अपने मस्तिश्क को लक्षे के बारे में सभी संभव कोनों से विचार करने का अफसर देना होगा अपनी कलपना को खुली छूट देनी होगी कि वह हर संभावित समाधान की परक्ष कर सके यह विश्वास करने से इनकार करना होगा कि लक्ष प्राप्ती के मार्ग में कभी कोई परिस्थिती आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्षे की ओर ले जाने वाला मार्ग स्पष्ट दिखे तो बिलकुल ततपर्ता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्य से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के क्षेत्र के बीचों बीच खड़े हैं और चौथी बात की आप जो कुछ भी कमाए उसका 10% निश्चित रूप से बचाएं यहां हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है यदि आप मूल्य चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंध संभावनाएं भरी पड़ी हैं आएए हम उन महत्व पूर्ण बिंदूओं को दोहरा ले जो एक खूबसूरत वन बिताने के मूल्य के तौर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोचते हैं दूसरा कलपना शब्द का महत्व समझें और अपने मस्तिष्क को उची उडान भरने दें कि यह भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक व्यर्थ है जब तक हम उसे कार्यानवित नहीं करते हैं और अब मैं 30 दिनों के परीक्षणों को समझाने की कोशिश करूँगा अपने दिमाग में यह स्पष्ट कर लें कि इस परीक्षण में आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलकि मुम्किन है कि आप सब कुछ पा सकते हैं है दो बाते हम सब परलागो होती हैं हम सब कुछ ना कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ड पर लिखे हैं कि वह क्या चीज है जिसे आप सबसे ज्यादा चाहते हैं हो सकता है कि यह रुपया पैसा हो, आप अपनी आमदनी दोगुनी करना चाहते हो या एक खास परिमान में रुपया कमाना चाहते हो हो सकता है कि आप एक खूबसूरत मकान चाहते हो या अपने व्यवसाय में काम्याबी चाहते हो या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमन्ना हो आपको या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एकता की अभिलाशा हो हम सब कुछ ना कुछ की तमन्ना ज़रूर रखते हैं आप अपने कार्ड पर स्पष्ट लिखिए कि आपकी कामना क्या है यह निश्चित कर लीजिए कि यही आपका एक मात्र और स्पष्ट लक्ष है आप अपना यह कार्ड किसी और को मत दिखाएए बलकि उसे अपने पास रखिए ताकि आप दिन भर में कई बार इसे देख सकें इस पर लिखे गए लक्षे के बारे में हर सुबह नींड से जागने पर प्रफुलित और शान्तचित से सोचिए दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ड को देखिए और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए कार्ड को देखते समय यह बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूंकि अभी आप अपने लक्षे के बारे में सोच रहे हैं इसलिए यह समझिए कि बहुत जल्दी ही आप इस लक्षे को हासिल कर लेंगे दरसल जिस पल आपने अपनी इच्छा कार्ड पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्षे आपका हो गया जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आसपास फैली प्रचुर्ता की ओर देखिए इस तरह की प्रचुर्ता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है जदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो यह प्रचुर्ता आपकी हो सकती है अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती है लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती है जिस चीज से भी आपको भय लगता हो उसके बारे में सोचना बंद कर दीजिए हर बार जब कोई भयानक और नकारात्मक विचार आपके मन में आए तो उसकी जगहे पर अपने सकारात्मक और महत्वपूर्ण लक्षय का विचार उसकी सजीव कलपना मन में ले आए इस दौरान ऐसा समय भी आएगा जब आपको लगेगा कि यह प्रयास छोड़ दिया जाए क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने की अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है और यही वज़य है कि सिर्फ 5% लोग ही काम्याब हो पाते हैं आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप इसी प्रतिशत वाले वर्ग में अपनी जगह बनाएं इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश्क का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दौरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें 30 दिनों की इस परीक्षन अवधी के दौरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें यह सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे जिस क्षन आप किसी लक्षे की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी क्षन आप एक सफल व्यक्ति बन जाते हैं क्योंकि आप उसी क्षन ऐसे सफल लोगों की श्रेणी में आ जाते हैं जिन्हें मालूम है कि वे किधर जा रहे हैं इसका मतलब है कि लक्षे निर्धारित करने के साथ ही आप प्रत्येक एक सौ में से शीर्ष के पांच लोगों में आ गए लक्षे किस तरह हासिल किया जाएं इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मत उलजाए इसे पूरी तरह उस शक्ती पर छोड़ दीजिए जो आपसे ज्यादा समर्थ है आपको सिर्फ यह मालूम करना है कि आप किधर जा रही हैं? किस दिशा में जा रही हैं? बाकी के सारे प्रशन जैसे जैसे सामने आएंगे, उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएगा आप धर्मोक देश के यह शब्द याद रखिये और उन्हें परीक्षन के दौरान हर दिन अपने सामने रखिये, प्रशन पूछो और उसका जवाब तुम्हें प्राप्थ होगा खोजो और तुम उसे पालोगे, दस्तक दो तुम्हारे लिए द्वार खुलेगा, क्योंकि हर वह व्यक्ति जो जिग्यासा रखता है, उत्तर पाता है, जो धूंडता है, उसे प्राप्थ होता है, और जो दस्तक देता है, उसके लिए द्वार खुलता है ये सब जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी दरसल यह सिध्धान्त इतना सरल है कि हमारे कठिन शब्दों में उलचकर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बस आपके लिए ज़ूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने स्पष्ट लक्ष्य हो और उसे पूरा करने का विश्वास भी चाहे आप किसी भी पेशे से जुड़े हो, इन 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें, जैसा आप तक आपने कभी नहीं किया हर दिन अपना लक्ष्य अपने सामने रखें, उसके बाद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा, उस पर आपको खुद आश्चर्य होगा प्रसिध संपादिका और लेखिका दोरोथी ब्रैंड ने अपने लिए इस रास को ढूंड निकाला अपनी पुस्तक वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है, उनका पूरा चिंतनमनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गया है, इस तरह काम करो मानो असफल होना असंभव है, दोरोथी ने अपनी परीक्षण अवधी पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की और आश्चर्यजनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदलाव ला दिया अब आप तीस दिनों तक अपना परीक्षण करें, लेकिन तब तक परीक्षण शुरू ना करें जब तक आप इससे जुड़े रहने के लिए खुद को पूरी तरह तयार न कर लें आप पाएंगे कि द्रिढ़ल गंशील होने की वजह से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि द्रिढ़ल गंख विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि 30 दिनों के परीक्षन के दौरान आप अस्फल हो जाएं यानि नकारात्मक विचारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुआत करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असंभव नहीं है आप अपने कार्ड को मत भूलें जब आप जीने का यह नया धंग शुरू करते हैं तो यह कार्ड आपके लिए नहायत जूरी है कभी कभी ऐसा हो सकता है कि परिनाम आपको उन लोगों से ना मिले जिनकी आप सेवा कर रहे हैं बलकि किसी और जगह से मिले क्योंकि ऐसा नियम है प्रत्येक क्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है 30 दिन की परीक्षन अवधी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुनवत्ता से माफी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्ध कराई है और पैसा सिर्फ इस सेवा को माफने का एक पैमाना है कोई भी व्यक्ति तब तक समरिध नहीं बन सकता जब तक वह औरों को समरिध ना करे इस नियम में कोई अपवाद नहीं है एक बार यदि यह नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कोई भी विचारवान व्यक्ति अपना भाग्य स्वयं बतला सकता है यदि वह और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्ध करानी होगी और यदि वह और कम चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिमान में भी कमी करनी होगी यही वह मूल्य है जिसे आपको अपनी इच्छा और जूर्टों लिए चुकाना होगा यदि आप सोचते हैं कि आप औरों को दरकिनार कर स्वयं को समरिध कर लेंगे तो यह आपकी भूल है इससे आप स्वयं को ही दरकिनार कर लेंगे यह बिलकुल सांस लेने और छोड़ने की तरहे जैसा सच है कि आप जितना कुछ देंगे उतना ही आपको वापस मिलेगा आप इस नियम को पलट सकते हैं ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि यह असंभव है एक जाने माने मनोचिक इत्सक ने सफलता पाने के लिए छै सूत्रिय उपाय बताए हैं पहला एक निश्चित लक्षय निर्धारित करें दूसरा अपने को कम आकने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें तीसरा उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बचपन के दिनों तक पीछे लोट कर उन कारणों को धूंध निकालने की कोशिश करें जिनकी वजह से पहले फल यह बात आपके मन में बैठ गई की आप सफल नहीं हो सकते किसी ऐसे व्यक्ती का वर्नन लिखकर जिसे आप आदर्श रूप में अपनाना चाहते हैं अपने विशे में अपनी धार्णा को बदलें आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ती का अनुसर्ण करने का फैसला किया है उसकी जगहे पर स्वयं को रख कर सोचें और उसका अभिनय करें मानव सभ्यता के ग्यात इतिहास की शुरुवात से ही विशेशग्य लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें आप जैसा बनना चाहते हैं, वैसा बनने की कीमत चुकाएं यह काम निश्चित रूप से उतना मुश्किल नहीं है, जितना की एक अस्फल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन जीना तीस दिनों का परीच्षन पूरा करें, इसे दोहराएं और फिर दोहराएं हर बार ये आद्तें आपके भीतर आत्मसाथ होती जाएंगी ज्यादा से ज्यादा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चर्य करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे इस नए धंग से जीवन जियें और प्रचुर्ता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा और चारों और से सुक्समृद्धी की ऐसी वर्षा होगी जिसके बारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा पैसा भरपूर मिलेगा लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है कि आपको शान्ती मिले और यह नियम अपना कर आप उन गिनेचुने लोगों शामिल हो जाएंगे जो शान्त, आनंदपूर्ण और सफल जीवन व्यतीत कर रहे हैं आज से ही आरंभ कीजिये, याद रखिये खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है, जबकी पाने के लिए बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुक है आडियो बुक शॉप में आपका स्वागत है, कृपया मेरे चैनल आडियो बुक शॉप को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं समाप्ध